पुलिस चौकिन नरॉली शेत्र के ग्राम भाटोल निवासी फूल सिंग पुत्र लेलाधर के तीन बेटे हैं जो की पंजाब में मेनत मजदूरी करके अपने परिवार का पालन पोशन करते हैं बड़े बेटे संत कुमार की पुत्री कुरितेश ग्राम भाटोल में अपने दादा फूल सिंग पुत्र लीलाधर के पास भाटोल में रह रही थी दिनांक 1 अगस 2021 को दिन में कुरितेश अचानक कहीं गायब हो गई लड़की को इधर उधर काफी तलाश गया लेकिन कोई भी जानकारी नहीं मिली लड़की के दादा ने जानकारी देते हुए बताया कि चंडिगर जीरगपुर में एक लड़का जिसका नाम सुनील कुमार पुत्र राजू पहले से ही शादी शुदा है जिसकी तीन माँ पूर्फ शादी हो गई है निवासी ग्राम चरसौरे मेरी पोती को बहला फुसला कर ले गया मैंने अपनी पोती को बहला फुसला कर ले जाने के समद में थाना बनिया ठेर व नरॉली पुलिस चौकी में लिखित तहरीर दे दी है लेकिन मेरी कोई भी कारिवाही नहीं हो रही है चौकी प्रभारी नरॉली रोग्राज सिंग द्वारा बताया गया है तहरीर के अधार पर सुनील पुतिर राजू के खिलाफ रिपोर्ट दर्ज कर ली है और गिरफतारी के प्रयास किये जा रही है विए है तो उस बेटी का नाम क्या जो बेटी बहा के गया है तो उस बेटी का नाम क्या जो बेटी बहाइक आपको साग है एक में पूरा-पूरा पता है कि उस रड़के काम है तो इघटन कहा टारीक्ची कितने दिन दिना किया हुआ पिछले चली बारी लगवागभा केतने दिन होगा लाफ़क लगा आज नवी दिन है आज नम दिन है जब आपकी बेटी को बहा के लेगी जैसा आपको सक है तो इस सब्मंद में आपने थाने पर ये चोखि में कोई सेकायती पत्र दिया थान पूंछा लगता आपका बन्याठे अच्छ की नर्ली अच्छिए तोनों प्रेफ़र प्रात्ना पत्रो दिया लेकिन फिर क्या हो आपके बैटीग हो जानकरी मिली कोई सुनाई नहीं गरी कोई मुकाद में लिखा पुलिस नहीं में हभर हम अई आप क्या रहे हो हमसा जब जिए जानग text पड़ाह मैं लड़ आपका तो आप इस समय क्या है इसका है प्रधान पती प्रधान पती है आप प्रधान जी बतायए कि फूल जी पूल सिंग पूती है कि उसको बहा के ले गाया इस तरह का मामन शंग्यान माया है तो पूरा जयानकारी का है, आपको पता है इस बार में. जयानकारी ये है कि मतल। फूल सिंख मेरे पास आये ते, बोले लड़की यह वार एक बीज़ गाइब है, जी. फूल सिंख ने कहा था, मतल। कि मेरे साथ चलो, ढूनधान करो, कि अच्छे जाप लड़की को पितलाश के का नई लड़की जो नहीं मिल पाई तो उस सम्भन में क्या थाने में एक चोकी में कोई ऑफोर सेंगे जैसा उनकी द्वारा बताया है कि मुझे एक सब्ता हो गया कि मेरे कुई कारवाई नहीं हो रही है नी कारवाई चल लगी है इंचारवाई चाल हुए